हाय फ्रेंड्स, मैं अश्विन, मुझे उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। वर्ड ऑफ द डे इस सीरीज का ये सेशन नंबर 204 है और आज की चॉइस है वर्ड Gambit. आइए आगे की स्लाइड्स में इसी वर्ड Gambit को डिटेल में स्टडी करते हैं। So this word is a noun. Gambit एक Noun है। इसका मतलब है अ प्लान्ड एक्ट और रिमार्क, एक सोची समझी साजिश या फिर कोई कथन with the intention to gain advantage, specially at the outset of a situation. खास तौर पे किसी भी सिचुएशन की शुरुआत में ही जब आप कुछ करते हैं या कुछ बोलते हैं, इस इंटेंशन से आपको कोई बेनिफिट मिल जाए, आपको कोई एडवांटेज मिल जाए, तो वो Gambit है। तो Gambit को क्या कहेंगे सरल शब्दों में? एक प्लानिंग है ना, एक प्लानिंग, एक साजिश, एक चाल, उसे Gambit बोल सकते हैं। समझना बड़ा ही सिंपल है। Gambit को देखिए तो आपको इसमें गेम दिखेगा। गेम प्लान होता है कि योजना, आपकी चाल जो आप चलते हैं, तो gambit is that game plan, वो एक योजना है। Gambit word has come from chess, the game of chess से आया है। इसमें क्या होता है कि कभी-कभी आप एक वीकर, एक कमजोर प्यादे को ऑफर करके, कमजोर मोहर को ऑफर कर देते हैं और उसके बदले एक सामने वाले को एक बड़ा नुकसान पहुंचा देते हैं। मतलब आपने थोड़ा दिया और ज़्यादा ले लिया, तो ये Gambit है। कुछ हल्का सा आपने सरेंडर कर दिया और उसको लगा कि चीज़ें, मतलब वो समझ नहीं पाया कि आप सरेंडर क्यों कर रहे हैं, और उसी के चलते फिर आपने बड़ी चीज़ हासिल कर ली। जैसे कि आप समझिए कि ये एक, एक पॉन है, प्यादा है। अब इसने इसको ऐसे चल दिया, अब इसको लगेगा कि चलो इसको मार लेते हैं, तो ये एक छोटी सी चीज़ इसको मिल गई, वाइट वाले को छोटी सी चीज़ मिल गई। लेकिन क्या हुआ, ये एरिया अनकवर्ड हो गया। अब यहाँ पे सीधे एक चाल चल के आप अपना एक पासा यहाँ बैठा दिए। इससे क्या हुआ कि ये, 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 ये सब अनप्रोटेक्टेड हो गए। अब इन तीन बड़े पासों को आप मार सकते हैं। ये Gambit है कि थोड़ा दिया और ज्यादा ले लिया। ये एक स्ट्रैटेजी के तहत होता है, कुछ हल्का सा ऑफर करके ज्यादा ले लिया। ठीक है, जैसे, जैसे, जैसे कभी-कभी Gambit हो सकता है कि आप सामने वाले व्यक्ति के पैर छू ले, तो क्या हुआ कि आपको थोड़ा सा अपने झुकना पड़ा, थोड़ा सा झुकना पड़ा, पैर छू लिया आपने उस व्यक्ति के जिसे आप मान लीजिए नहीं पसंद करते हैं, और बाद में क्या हुआ, एक, एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट आपने साइन करा लिया, एक बड़ी मदद उससे ले ली, तो ये Gambit में आता है। ठीक, game plan. Example 1, this is scheme launched by the government is just before the elections is surely a gambit to impress the first time voters. चुनाव के ठीक पहले सरकार ने ये जो स्कीम शुरू की है ये Gambit है फर्स्ट टाइम वोटर्स को अपने जाल में फंसाने के लिए। मान लीजिए जो अनएम्प्लॉयड यूथ है, जो बेरोजगार युवक है, उसको सरकार ने बोल दिया कि हम हर महीने आपको 5000 का एक एक अमाउंट, एक रिलीफ देंगे, और ये इलेक्शन के तुरंत पहले सरकार ने अनाउंस किया। इससे क्या हुआ, जितना भी फर्स्ट टाइम वोटर है सब सरकार को, उसी पार्टी को वोट दे देगा, और उससे क्या होगा, पार्टी की फिर से सरकार बन जाएगी, जिसके बाद वो चाहें तो इसे विड्रॉ भी कर सकते हैं। ये Gambit है। The resignation offered by the party chief was a tactical gambit. एक चुनाव में या कहीं भी पार्टी चीफ ने जो है अपना रेजिग्नेशन ऑफर किया, क्यों? वो एक टैक्टिकल Gambit था, वो एक सोची समझी चाल थी संवेदना पाने के लिए कि मैं पा, मैं पार्टी चीफ हूं और मैं अपना रेजिग्नेशन ऑफर करूंगा तो पार्टी वर्कर्स को लगेगा कि पार्टी चीफ रेजिग्नेशन ऑफर कर रहा है, तो संवेदना बढ़ जाएगी, लोग मुझे और ज्यादा रिस्पेक्ट देने लगेंगे, ठीक है ना। और Gambit कई बार एक, एक, एक रिमार्क भी हो सकता है, वो एक स्टेटमेंट भी हो सकता है। When, whenever he wants others to help, help him financially, जब उसे दूसरों से फाइनेंशियल हेल्प चाहिए होती है तो उसका फेवरेट Gambit है you looking so smart today. अब ये स्टेटमेंट बोल करके, ये लाइन बोल करके आप बहुत अच्छे लग रहे हैं या आप बहुत नेक दिल आदमी, इससे क्या होगा, कन्वर्सेशन शुरू हो जाएगा, सामने वाले व्यक्ति का आप दिल जीत लेंगे, फिर धीमे धीमे आप अपनी तकलीफ, अपनी बात शेयर करेंगे और उसके चलते थोड़ी बहुत मदद ले लेंगे। तो ये Gambit है। अक्सर जो, अक्सर जो, जो डोनेशन सीकर्स होते हैं वो इसी तरीके से सामने आपके आ करके पहले आपकी हल्की सी तारीफ करेंगे, फिर वो धीमे से अपना प्रोजेक्ट बताएंगे और आपसे फिर डोनेशन लेके चले जाएंगे। तो ये Gambit के तहत आता है। सिमिलर वर्ड्स हो सकते हैं ploy, strategy, chicanery, plan, stratagem, machination, tactic या फिर मैनूवर, राइट। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वर्ड जरूर क्लियर हो गया होगा। कैसा लगा आज का वर्ड ऑफ द डे का ये session? Do let me know by dropping your messages in the comment box. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then keep learning, bye bye, take care, thank you.